एक सुसेंटीस रंज हो जुके हैं रंज की बहुत दर्कार है मारत मत्सेरा चैलेंजर्स की टीम को धर्टमेंट के फील्टर को अबर तीसकत की नायरे से बाहर पहुंचाया शादाब बजी देख पर दो थे आए ये गेंड इसको केले अंसाइट की जारब सॉफट हैं के साथ असारी के साथ एक रंग मुकमल किया एसन शम्रेज ने स्टाइप पर पुंचाया अपने सेनिर पार्टनर मौहमध अली को मौहमध अली जब तक पिकट पे बढूद रहेंगे उंताज खंत्रे बढ़ते रहेंगे जी फिरको बड़े कॉमपैक्ट बैट्समें हैं एक्स्प शादाब बची मौहमध अली के लिए युरुस्के लेगे लौग और टीम फिडियर तीस कज के दाएरे से बाहर हैं और साइट पे रहाफ दाएरे के अंदर है शादाब कद्वों का इस्तवार करके खेलना चाते थे इस मटबार आफसाइड से बाहर हैं और पार का इशारा है यह फाइनल को ताबना है यह प्रिक्षिट का खेल होता है इतना असाल ही होता कभी-कभी चुक्ता होते हैं वो भी खत्रा बन जाते हैं शादाम बजी इस मर्टबा दोड़तार त्रिके से केले गैप मेंग है फिल्टर नहीं पहुंच पाएंगे उंदा कोशर्श रदीम की जानब से हमाँ में टाइम लगाते हुए गैंद को वापस पहुंचाया और यकीनी तोड़ पे यह दोराज बचाएं अपने टीम के लिए आनबलीबबल फिल्टिंग कुमिटमेंट चेक करें नदीब खलील की गैरबाजी बहुत अगदा की है यह खिराडी बहुत इस मरतमा यह पेंटर शाट है शाट अफ दे डिलिवरी जानते थे लांग आप के विल्टर ताइरे के अंदर है और गेंद दंदना तीवी बोड़ी लैंसे बहार जारंज मिलिए पूराज शाट है रोड़ाज पीछे पट्की नहीं गहीं ती और क्या हुंदा मौमद अली के उपले से ये कोड़ शांदा चोगा है एक सो पैटालीस पांच जितों के नुक्सान में शाटा बजीत इस अवर में अच्छा केले हैं एहसन शम्रेज और मौमद अली शाटा इस मतबार जोड़ा तरीके से लिए नदीम खलील मुझूद है पड़ियों ताफ मौमद अली खतनाक दिकाई देते हुए अब हैसन शम्रेज पुर्कसान में करेंगे और यह आखरी यह धोनी अगली गेप होती है शाटा बजीद की जानब से 146 मजबूआ हो चुका है मंसेरा चेलिंजर्स का शाटा इस मतबासी देबले के साथ कहले हैं ऐसन शम्रेज ज्यादा डिस्टस नहीं मिला एकरां मुकंबल किया दूसरे के लिए जन्दी करना होगी और पहुती शाटार ने बिटी नवे के तोरों मैंटस की जानब से और उसी की साथ अठारा अवर्स का खेल खत्म हुआ मंसेरा चेलिंजर्स फाच श्रुक्तों कि नुक्सांच पे 148